सगं च इदरं तं णाणं हवै पच्चक्खं। पढ़ें एक बार। जं पेच्छदो अमुत्तं। यहाँ पर अतीन्द्रिय ज्ञान के बारे में, जिसे हम प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं, उस ज्ञान के बारे में बताया जा रहा है। यद्यपि सुख का प्रकरण बीच में प्रारंभ हो चुका है और कल आपने ज्ञान के साथ साथ सुख की भी बारे में सुना है, उसी तरह से यहाँ पर ज्ञान की भी बात कही जा रही है और सुख की भी बात कही जा रही है। ज्ञान अगर प्रत्यक्ष होता है तो उसके ही अनुसार उसको सुख की भी उपलब्धि होती है, और ज्ञान अगर परोक्ष होता है तो उसी के अनुसार उसे सुख की उपलब्धि होती है। इसलिए चर्चा तो सुख की प्रारंभ कर चुके हैं, लेकिन बीच में हमें ज्ञान का सहारा लेना ही पड़ता है। तो उस सुख की महिमा को भी बताने के लिए यहाँ पर प्रत्यक्ष ज्ञान के बारे में बताया जा रहा है। तं णाणं हवै पच्चक्खम, वह ज्ञान प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। जं पेच्छदो अमुत्तम, जो क्या देखने वाला हो, अमूर्त को देखना जानता हो, अमूर्त को भी अपना विषय बना लेता हो। अमूर्त का मतलब जो कुछ भी हम लोग आप लोग देखते हैं वो सब मूर्त ही होता है। क्या होता है? और जो प्रत्यक्ष ज्ञान में देखने में आता है वह अमूर्त भी होता है। प्रत्यक्ष ज्ञानी मूर्त को भी जानते हैं और अमूर्त को भी जानते हैं। तो यहाँ पर अमूर्त की विशेषता इसलिए बताई जा रही है कि मूर्त पदार्थों को तो सभी लोग देख रहे हैं, सभी जान रहे हैं। जो भी पदार्थ हमें दिखाई देते हैं वो सब पदार्थ मूर्त ही कहलाते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में हो। हर पदार्थ मूर्त है। हमारी आँखों का जो विषय बन रहा है वो सब क्या है? मूर्त है। अब आप जो कुछ भी आँखों से देखोगे वो सब मूर्त कहलाएगा। विचार कर लो क्या क्या देखते हो आँखों से, सब मूर्त है।
जो दिख रहा है स्थूल रूप में, चटाई, पिलाई, हैं, दीवालें, कपड़े, आदमी, स्त्री, जो कुछ भी दिखाई दे रहा है ये तो मूर्त है ही, लेकिन और भी जो कुछ दिखाई दे रहा है वो भी सब मूर्त है। क्या दिखाई दे रहा है? अब इन सबको छोड़ के जो खाली स्थान है उसको देखने की कोशिश करो। क्या दिख रहा है आपको? क्या दिख रहा है आपको? देखो खाली स्थान, देखो खाली स्थान कुछ दिख रहा है? कुछ नहीं दिख रहा। जो खाली स्थान दिख रहा है वो भी आपको इतना तो दिख रहा है कि हाँ ये खाली है, तो वह खाली स्थान भी मूर्त है, वो अमूर्त नहीं दिख रहा है आपको। क्या बोल दिया मैंने? हाँ, जो कुछ भी आपको आंखों से दिखेगा वो सब क्या होगा? मूर्त होगा। अब आपको आंखों से यहाँ क्या दिख रहा है? यहाँ से लेके वहाँ तक ये हॉल खाली है। ऊपर आकाश में देखोगे खिड़की के बाहर तो सब आपको पूरा खाली खाली दिखेगा। तो वह भी सब खाली क्या दिख रहा है? बस एक कंडीशन है, एक नियम बना दिया, आपकी आंखों से जो दिखेगा वो सब कैसा होगा? मूर्त पदार्थ ही होगा। और मूर्त का मतलब जिसमें स्पर्श रस गंध वर्ण पाया जाता है, ऐसा पदार्थ ही मूर्त पदार्थ कहलाता है। उसी को हम रूपी कहते हैं, उसी को हम मूर्त कहते हैं, और उसी को हम किसी ना किसी फॉर्म वाला वह पदार्थ कहते हैं। तो अब आप ये देखने की कोशिश करो कि आपको जो दिख रहा है क्या दिख रहा है। मान लो आप कहोगे हमको आकाश दिख रहा है, आसमान दिख रहा है, हुँ? ये खाली स्थान दिख रहा है, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, तो ये मूर्त नहीं है, ये तो अमूर्त है। हुँ? इसमें कहाँ से स्पर्श रस गंध आ गया? क्या समझ आ रहा है आपको? जो हमारे आसपास भी दिख रहा है, यूं जैसे हम हटाएं तो ये क्या है? हम हाथ कहाँ चला रहे हैं? मूर्त में क्या मूर्त में है? जो कुछ भी आपको दिखाई देगा आंखों से वह मूर्त ही होगा, और अगर आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है तो वह अमूर्त हो सकता है। मतलब आपकी आंखें देख रही हैं, ये हमको जितना भी दिख रहा है यहां से वहां तक कैसा दिख रहा है? सफेद दिख रहा है ना? नहीं समझ में आ रहा है? सब सफेद दिख रहा है ना? खाली है लेकिन खाली भी तो कुछ दिख रहा है, सफेद दिख रहा है ना, सब सफेद। क्या समझ आ रहा है? तो सफेद भी कोई चीज है कि नहीं? अब आप कहो नहीं आकाश सफेद होता है, तो आकाश कभी सफेद नहीं होता है। आकाश का कोई रंग रूप नहीं होता है। जो आपको रंग रूप दिखाई दे रहा है ये पुद्गल पदार्थों का परिणमन है। अब आप एक बात सोचो कि अभी हमको दिन में यहां पे सब सफेद सफेद दिख रहा है, और जब रात हो जाएगी तो यहीं पे हमको क्या दिखेगा? तो वो हमको सब काला काला दिखेगा। क्या समझ में आ रहा है? तो आकाश कहाँ दिखा आपको? आप कहते हो कि हमको क्या दिख रहा है? आकाश दिख रहा है। अभी आपको आकाश तो एक ही जैसा होना चाहिए ना। और जैन दर्शन के अनुसार, भगवान तीर्थंकर की वाणी के अनुसार तो आकाश में न रूप है, न रस है, न गंध है, न वर्ण है, कुछ नहीं है। तो आकाश में तो कोई कलर होता नहीं, और आपको दिख रहा है कलर, वाइट कलर या ब्लैक कलर, दिन में कुछ रात में कुछ, तो फिर क्या होगा? आपने क्या देखा? आकाश देखा कि कोई पदार्थ देखा? यहाँ से वहाँ तक आप प्रकाश देख रहे हैं, रात में आप अंधकार देखते हैं, तो प्रकाश भी पुद्गल की एक देन है, पुद्गल की ही पर्याय है, और अंधकार भी पुद्गल की ही पर्याय, और पुद्गल है सो मूर्त है। तो आपने जो देखा वो क्या देखा? पुद्गल ही देखा। चाहे खाली आकाश को देखो, चाहे भरे आकाश को देखो, आपकी आंखें जो कुछ भी देख पाएंगी वो नियम से पुद्गल ही होगा, मूर्तिक ही होगा। आ, आ, मूर्तिक के भेदों में अंतर तो हो गया, लेकिन है तो मूर्तिक ही, क्वालिटी तो उसकी मूर्तिक ही है ना, है तो पुद्गल ही। आकाश तो आपको दिख नहीं सकता। जो हमें छह द्रव्यों में आकाश द्रव्य बताया है, जीव द्रव्य, पुद्गल द्रव्य, धर्म द्रव्य, अधर्म द्रव्य, काल द्रव्य, आकाश द्रव्य, हम्म? तो उसमें जो आकाश द्रव्य है वो आकाश तो आपको दिख नहीं सकता। तो आकाश का कोई रंग होता है? नहीं होता। पढ़ाया तो यही जाता है, स्काई इज ब्लू, है, पढ़ाया तो यही जाता है ना। जो हमने पढ़ा है वही तो आपने पढ़ा होगा कि फिजिक्स बदल गई है, है बदल गई, यही है ना, स्काई ब्लू ही होता है ना, और कुछ तो नहीं होता, ब्लैक वाइट वायलेट कुछ भी नहीं ना। तो इसका मतलब क्या है, जिन्होंने इस स्काई को ब्लू बना करके आपको बताया है वो भी ओरिजिनल स्काई क्या है, दे डोंट नो, <laughs> वो भी नहीं जानते हैं। क्योंकि जो वास्तव में आकाश द्रव्य है वह तो कभी कोई समझ ही नहीं सकता, ग्रहण कर ही नहीं सकता, वह कभी हमारी आंखों का विषय बन ही नहीं सकता, और किसी भी चीज़ से किसी भी इंस्ट्रूमेंट का विषय नहीं बन सकता।
तो ये जो हम जान रहे हैं जो कुछ भी, वो सब कौन से द्रव्य जानते हैं? सब पुद्गल द्रव्य को ही जानते हैं, मूर्तिक द्रव्य को ही जानते हैं। आकाश को भी यदि हम जान रहे हैं तो मूर्तिक के रूप में ही जान रहे हैं, अमूर्तिक तो आकाश को कोई जानता ही नहीं। हाँ, वो सब जो खाली स्पेस दिखाई देता है वह भी सब क्या है? जो जो हमको दिखाई दे रहा है कि ये खाली है, तो वह भी आप उसमें प्रकाश देख रहे हो, और प्रकाश क्या होता है? पुद्गल की ही पर्याय होती है। हाँ, किसी भी रूप में हो, है तो पुद्गल, बस अभी ग्राउंड इतना ही है। स्कंद हो अणु हो वो अलग बात की बात है। जितनी भी पर्याय होती हैं सब स्कंद रूप ही होती हैं, अणु तो वैसे ही नहीं दिखता। तो कहने का तात्पर्य है, आप पहले ये निश्चय कर लो, छह द्रव्यों में से हमें अपनी आंख से कुछ भी दिखाई देगा तो हम कौन सा द्रव्य देखेंगे? बस ये पक्का कर लो। छह द्रव्य तो लोग बहुत पढ़ते हैं, बहुत सुनते हैं, लेकिन पक्का कुछ नहीं करते हैं। हैं? छह द्रव्यों में से आपको कौन सा द्रव्य दिखाई दे रहा है और आगे भी दिखाई देगा तो पुद्गल ही। आंख का विषय जब भी बनेगा तो क्या बनेगा? पुद्गल। बस ये आप एक नियम बना के रख लो। अब आप कहो कि नहीं हम जीव द्रव्य को भी देख रहे हैं, तो आप जीव द्रव्य को कभी देख ही नहीं सकते। तो क्या महाराज हम आपको अजीब बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं? <laughs> दिखाई तो अजीब ही दे रहा है, जीव का तो उसके अंदर अनुमान हो रहा है क्योंकि आपकी गर्दन हिल रही है, है ना। तो जब तक जीव बैठा है तब तक गर्दन हिलती है, आंखें खुलती हैं, है ना, बुद्धि चलती है। और जब जीव उसमें से निकल जाता है तो फिर गर्दन लटक जाती है, आंखें बंद हो जाती हैं और सब कुछ हिलना डुलना रुक जाता है। क्या समझ में आया? तो दिखा क्या? जीव तो जब अंदर बैठा है तब भी नहीं दिख रहा, और जब चला गया तब भी नहीं दिखा। वो तो हमने अनुमान लगा लिया कि हाँ बैठा है जीव, वो भी अनुमान से सिद्ध होता है, प्रत्यक्ष से तो नहीं दिखता ना। जैसे हमको अपनी आंखों से प्रत्यक्ष से पुद्गल दिखाई देता है, वैसे जीव दिखाई देता क्या? हम अनुमान ही तो लगा रहे हैं कि हाँ आप जिंदा हो, मतलब <laughs> जिंदा होने का जो अनुमान होता है ना, वही तो बता रहा है कि हाँ इसमें जीव बैठा है, इस शरीर में जीव बैठा है, इसी का नाम जिंदा है। तो जीव का हम अनुमान लगा रहे हैं आपकी चेष्टाओं को देख करके। अगर आपकी आंखें बंद ही हो गईं, गर्दन लटक गई, तो इसका मतलब है जीव उसमें से। तो हमने क्या अनुमान लगाया, ये कौन सा प्रमाण है? हाँ, देखो समझ लो, सीख लो, पहले भी आपको एक बार बताया था, एक प्रत्यक्ष प्रमाण होता है और एक अनुमान प्रमाण होता है। जब हमने सर्वज्ञ के बारे में बताया था तब भी बात बताई थी कि सर्वज्ञ को भी हम हमेशा अनुमान प्रमाण से जानते हैं, और आप में भी अगर जीवत्व को हम सिद्ध करेंगे कि आप जीव हो तो वह भी अनुमान प्रमाण से ही सिद्ध होगा, प्रत्यक्ष से कभी जीव नहीं दिखता है, है ना। अनुमान लगाएंगे इस प्राणी में जीव है, आत्मा है, क्योंकि इसके मन वचन काय के व्यापार देखने में आ रहे हैं। तो जो मन वचन काय की चेष्टाएं हैं वो साधन बन गई, और जो अंतरंग में आत्मा है वो उसका साध्य बन गया, क्योंकि जहां पर आत्मा बैठा होगा पंचेंद्रिय शरीर में, वहां पर वह कुछ ना कुछ चेष्टा कर रहा होगा। आया समझ में? तो चेष्टाएं होती रहना जरूरी है, है ना। अब जब कभी बेहोश पड़ जाता है आदमी, जीव अंदर रहता है, चेष्टाएं नहीं हो पाती हैं, तो भी उसमें जीव का अनुमान करने के लिए उसकी कुछ ना कुछ चेष्टाओं को ही देखा जाता है। अब वो अपने हाथ से अपना हाथ नहीं हिला पा रहा, गर्दन नहीं हिला पा रहा, ये बात अलग है, लेकिन कुछ ना कुछ जीव के रहने के कारण से उसके अंदर चलेगा, तो वो सूक्ष्म चीज़ें हैं। मान लो उसकी कहीं ना कहीं की पल्स चल रही होंगी, हाँ, हार्ट बीटिंग में जो जैसा चलना चाहिए जीव का अनुमान लगाने के लिए वो चल रहा होगा, और वह सब अगर डॉक्टर के लिए पकड़ में आएगा तो, तो वो कहेगा कि हाँ he is alive, otherwise he is dead. तो वो भी किसने बोला, उसने अनुमान लगाया ना। डॉक्टर को भी जीव प्रत्यक्ष दिखाई देता है क्या? टटोलता है ना <laughs> कहीं प्राण है कि नहीं, कहीं यहाँ के पैर में, कहीं गर्दन में, कहीं छाती पे, कहीं स्टेथोस्कोप लगाए के कि कहीं कुछ ना कुछ, वो भी तो देखता है ना। क्या देखता है कि इसके अंदर कोई पल्स चल रही कि नहीं, इसके अंदर कोई चेष्टा हो रही कि नहीं, और उसी से फिर अनुमान लगा लेता है, हाँ ये अभी चल रहा है तो इसका मतलब है अभी ये पूरा मरा नहीं, माने इसके अंदर अभी जीव है, प्राण है। तो आ गया समझ में? तो जीव को भी हम प्रत्यक्ष नहीं देख सकते हैं। पक्का सुन लो, आ गया समझ में? दिखाई जो भी दे रहा है वो क्या है? सब पुद्गल है। हाँ, सब पुद्गल है। आंखों का विषय पुद्गल के अलावा कुछ है ही नहीं। छह द्रव्यों में से आप किसी भी द्रव्य को देख ही नहीं सकते सिवाय पुद्गल द्रव्य के, है ना। ये नियम निश्चित हो गया, कोई बाधा तो नहीं। इसको कहते हैं अकाट्य नियम, जिसको कोई खंडित नहीं कर सकता है, है ना। प्रत्यक्ष ज्ञान के माध्यम से भी जो हमारी आंखें प्रत्यक्ष ज्ञान अगर हम मान के चलें तो उनसे भी हमें यह कुछ भी दिखाई नहीं देता। तो इसलिए आचार्य कहते हैं कि हम अगर जो कुछ भी देख रहे हैं वो तो मूर्तिक है, अमूर्त को देखने वाला कौन? और अगर मूर्त भी होता है तो अमूर्त भी होगा, ये भी नियम होता है, है ना। हाँ, पदार्थ विपरीत स्वभाव वाले हमेशा मिलेंगे। चेतन है तो अचेतन भी होगा, मूर्त है तो अमूर्त भी होगा, ऐसी सिद्धि की जाती है न्याय में। पदार्थ, कोई भी पदार्थ एक स्वभाव वाली कोई चीज नहीं होती। गर्म है तो ठंडा भी है, हल्का है तो भारी भी है, कड़वा है तो मीठा भी है, सुगंध है तो दुर्गंध भी है। कोई ऐसी चीज खोज के बताओ जो सिर्फ एक ही स्वभाव वाली रहती हो, एक ही ऐसी होती हो। क्या समझ में आ रहा है? कुछ है ऐसा जिसका विरोधी कुछ ना होता हो, कोई दूसरा पदार्थ ना होता हो? चलो आपको होमवर्क दिया, दुनिया में जितने भी लोग सुन रहे हो उनके लिए होमवर्क है, <laughs> है? इंटरनेट से खोज के बताएं कि एक स्वभाव वाला ही पदार्थ होता हो और उसके विपरीत नहीं होता हो, ऐसा दुनिया में कौन सा पदार्थ? और ऐसा भी नहीं है कि उसका अस्तित्व नहीं होगा, उसका अस्तित्व भी होगा, क्योंकि जो शब्द है तो शब्द अगर है तो उसका अस्तित्व वाला पदार्थ भी होगा। ये बहुत बड़े-बड़े न्याय हैं। हाँ, अगर आपके लिए कोई भी ऐसा, जैसे आपने कहा एक है तो एक है तो अनेक भी हैं, हाँ, अनेक है तो एक भी है, सत है असत भी है, सत्य है असत्य भी है, हर चीज के साथ में जोड़ लो। कोई भी एक तरफा एक जैसी चीज दुनिया में, एक धर्म वाली चीज कोई होती ही नहीं है। हाँ, इसीलिए अनेकांत धर्म प्रतिष्ठित है। भगवान ने बनाया नहीं है धर्म, भगवान ने तो केवल वस्तु को देखा और वस्तु ने कैसी दिखाई पड़ी? अनेक धर्मों वाली, इसलिए उसको अनेकांत धर्म के माध्यम से उनने कहा। लेकिन दुनिया में लोग क्या कहते हैं, भगवान ने चीज वस्तु बनाई, और तीर्थंकर भगवान क्या कहते हैं? कोई भी वस्तु कोई बना ही नहीं सकता है, कोई भी चीज बन, बन नहीं सकती, जो है बस वही है, और वह जिस रूप में है उस रूप में हम देख रहे हैं। लोग उसको समझ नहीं पाते कि वो किस रूप में है। हर वस्तु अनेक धर्मों वाली है, इसीलिए अनेकांत धर्ममय हर पदार्थ है। अब ये भगवान ने नहीं बनाया, अगर अनेकांत धर्ममय पदार्थ है तो भगवान ने बताया, तो इसका मतलब ये भी नहीं कि भगवान ने अनेकांत धर्ममय बना दिया इसलिए उनने बता दिया। नहीं, हर पदार्थ का यही स्वभाव है। हाँ, अभाव भी है तो भाव भी है, सब कुछ है। हाँ, अभाव नाम की कोई वस्तु तो नहीं होती, लेकिन अभाव के साथ में भाव नाम की वस्तु होगी तो अभाव भी वस्तु होगी। अगर अभाव वस्तु नहीं है तो भाव भी वस्तु नहीं है। अभाव को अगर वस्तु मानोगे तो भाव भी वस्तु बन जाएगी। हाँ, मतलब यह है कि जैसे किसी चीज का सद्भाव है, भाव है, अब अभाव, अभाव भी उसमें होगा। कोई भी चीज ऐसी नहीं रह सकती जो भाव रूप ही रहे। हाँ, हमेशा प्रतिपक्षी मिलेगा। अभाव रूप एकांत रूप से कुछ नहीं हो सकता है। आपका भाव है यहाँ पर, भाव माने सद्भाव, आपका सद्भाव है, कुछ अभाव है आप में कि नहीं? किसका अभाव है? पहले की सब पर्यायों का अभाव है, है कि नहीं? तो अभाव भी जुड़ गया कि नहीं? भाव के साथ में अभाव। पहले की सब पर्यायें थीं लेकिन अभी उनका सबका अभाव हो गया। हाँ, तो उसी तरह से कहा जाता है कि जब भी कभी आपके लिए ये कहा जाएगा पदार्थ कैसा है, तो दुनिया में आज तक पदार्थ की खोज हो ही नहीं पाई। पदार्थ विज्ञान को जानने वाले आज तक किसी पदार्थ को पूरा समझ ही नहीं पाए, और अनेकांत धर्ममय पदार्थ को बताने वाले तीर्थंकरों के अलावा और कोई दुनिया में है ही नहीं। और हर पदार्थ अनेक धर्मा है, अनेकांत धर्म वाला है। तो ये इतनी बड़ी विश्व व्यवस्था है जिसको बनाने वाला कोई नहीं, अपने आप सहज स्वयं संचालित है। इसी से समझ में आ जाता है कि पदार्थों का कभी भी कोई निर्माण करने वाला नहीं होता। अगर निर्माण करने वाला ब्रह्मा होता तो वो ब्रह्मा ही पहले पदार्थ का सही स्वरूप बताता कि हमने क्या बनाया है। वही नहीं बना पाया, वही नहीं बता पाया कभी। हम्म? जो निर्माण कर रहा है वो तो जान रहा है कि हमने इसमें क्या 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 बनाया, क्या क्या किया है, वो भी नहीं जानता। इसलिए जो पदार्थ जैसा है उसको वैसा ही जानने का नाम सम्यक ज्ञान कहा गया है।
भगवान ने उसमें कुछ कर नहीं दिया, भगवान ने तो केवल एक मीडिएटर के रूप में हमारे सामने आकर के हमें सही सही बता दिया, बस यही काम है बस भगवान का, हमें ज्ञान देना, और कोई काम नहीं भगवान का। भगवान का काम क्या है? हाँ, हमारी अज्ञानता को दूर करना और हमें ज्ञान की ओर ले चलना। लोग कहते रहते हैं बस अंधकार से प्रकाश में ले चलो, तमसो मा ज्योतिर्गमय। हाँ, अंधकार से ज्योति की ओर ले चलो, कौन ले जाएगा तुमको? जब तक तुम्हें यही नहीं मालूम कि प्रत्यक्ष ज्ञानी कोई है कि नहीं, और प्रत्यक्ष ज्ञानी क्या-क्या देखता है क्या नहीं देखता है, ये जब अपने को ज्ञान में नहीं है तो तुम्हारा अंधकार कभी भी दूर होने वाला नहीं। आप जब तक ये मानते रहोगे कि भगवान ने दुनिया बनाई है, भगवान ने हर पदार्थ बनाया है, तब तक तुम्हारा अंधकार कोई भी दूर नहीं कर सकता। अंधकार कैसे दूर होगा? इस प्रत्यक्ष ज्ञान को स्वीकार करो। ज्ञान कैसा होता है? प्रत्यक्ष। इस प्रत्यक्ष ज्ञान को जो धारण करता है वही भगवान है, वही अतीन्द्रिय ज्ञानी है, वही केवल ज्ञानी है। और उस ज्ञानी ने जो अपने ज्ञान में देखा उसको जब हम स्वीकार कर लेते हैं तो वही हमारा ज्ञान से ज्ञान की ओर जाना हो गया, वही हमारा अज्ञान का विनाश हो गया। अज्ञान ही अंधकार है। अंधकार से प्रकाश की ओर चलो माने अज्ञान से ज्ञान की ओर चलो। क्या समझ में आ रहा है? हैं? लौकिक ज्ञान से प्रवचन सार के ज्ञान की ओर चलो, अंधकार से प्रकाश की ओर आना है, हैं? यहीं से तो समझ में आएगा प्रत्यक्ष ज्ञान क्या है। नहीं तो हम ही अपने आप को प्रत्यक्ष ज्ञानी समझे बैठे हैं कि हम जो देख रहे हैं बस वही प्रत्यक्ष है, दुनिया में और कुछ है ही नहीं। तो वही कहा जा रहा है कि हम तो कितना देख पाए, केवल मूर्तों को, मूर्त पदार्थों को। अब अमूर्त को देखने वाला कौन? देखो सिद्धि कैसे, ये तर्क से सिद्धि कर रहा हूं आपके सामने, न्याय जिसको बोलते हैं। कोई भी कोर्ट में ले जाकर के खड़े कर दो, किसको? सम्यक ज्ञानी को। समझ में आ रहा है ना? हाँ, कोई भी वकील के सामने इस बात का तर्क कर लो कि अगर मूर्त ही पदार्थ हैं तो मूर्त के साथ में अमूर्त भी पदार्थ होते हैं। और जब हम केवल मूर्त पदार्थों को जान सकते हैं, क्योंकि आंखों का काम केवल मूर्त पदार्थों को देखना है, तो हमें ये बताओ कि अमूर्त को देखने वाला कौन है?
बस एक प्रश्न कोर्ट में दावा करो इस प्रश्न को बताने का, जो कहते हैं कि एक ही ब्रह्मा है, कि एक ही ने दुनिया बनाई है, है? और जिस जो कहता है कि इसने ही ब्रह्मा है, इसी ने दुनिया बनाई है और वहीं से सब ज्ञान आया है, तो ब्रह्मा भी क्यों नहीं जान रहा है कि हर पदार्थ कितने धर्मा वाला है, कितने अनेकांत धर्म स्वरूप, उसने क्यों नहीं बताया? और वो बताता ही कहाँ है, उसने बताया ही कब कहाँ है कुछ, है? क्या समझ आ रहा है? ब्रह्मा के तो द्वारा कोई उपदेश हुआ ही नहीं है, उपदेश तो सब इधर उधर के लोगों से हुआ है। तो ये कौन जानने वाला है कि अमूर्त पदार्थों को कौन देखता है, कौन जानता है? ठीक है, तो आप अपने ज्ञान से इस बात की सिद्धि कर सकते हो, अपने ज्ञान से तर्क के माध्यम से इस बात को अच्छे ढंग से समझ सकते हो कि अगर दुनिया में मूर्त पदार्थ हैं तो अमूर्त भी होते हैं। और ये नियम है कि हमारी आँख, हमारा ज्ञान मूर्तों के अलावा कुछ नहीं जान सकता, तो अमूर्तों को जानने वाला कोई ना कोई ज्ञानी जरूर होगा। बस उसी ज्ञानी का नाम है प्रत्यक्ष ज्ञानी। और हम जितने भी हैं वो सब कैसे बन गए? परोक्ष ज्ञानी। अब आप कहोगे हम तो आंखों से प्रत्यक्ष देख रहे हैं और फिर भी हम कैसे ज्ञानी कहलाएंगे? परोक्ष ज्ञानी। तो इंद्रिय ज्ञान परोक्ष ज्ञान ही होता है, अतीन्द्रिय ज्ञान ही प्रत्यक्ष होता है। इसलिए यहां पर कहा जा रहा है कि जं पेच्छदो अमुत्तम, जो अमूर्त को देखने वाला हो। और देखो मुत्तेसु अदिंदियं च पच्छण्णं, अगर मूर्त पदार्थ दिखाई दे रहे हैं तो मूर्तों में भी कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो अतीन्द्रिय रूप में हैं। मतलब मूर्त तो हैं लेकिन हमारी इंद्रिय गम्य नहीं है, हमारी इंद्रियों से देखने में नहीं आ रहे हैं, वो केवल अतीन्द्रिय रूप में रहते हैं, माने इंद्रियों के द्वारा कभी भी पकड़ में नहीं आएंगे, लेकिन हैं मूर्त रूप। क्या समझ आया? मूर्त में भी ऐसे पदार्थ हैं जो हमारी आंख से नहीं पकड़ में आ सकते, किसी भी माइक्रोस्कोप से पकड़ में नहीं आ सकते, किसी भी इंस्ट्रूमेंट से पकड़ में नहीं आ सकते। तो वो कौन से पदार्थ कहलाएंगे? वो भी अतीन्द्रिय हैं लेकिन मूर्तिक अतीन्द्रिय हैं वो, जैसे कि परमाणु आदि। आ? परमाणु कभी दिखता है? कभी नहीं दिखता। आप कहोगे विज्ञान ने देख लिया है, वो भी नहीं दिखता है, वो भी नहीं देख पाया है ना। जो विज्ञान ने परमाणु देखा जाना, वह भी वस्तुतः परमाणु नहीं है, वह अनेक परमाणुओं का एक बना हुआ स्कंद है। तो जो वास्तव में परमाणु होता है उसे कोई भी देख नहीं सकता।
तो मूर्तिक में भी हम पूरा मूर्तिक पदार्थ नहीं देख सकते हैं। ये देखो, यहाँ इसलिए बताया जा रहा है कि हम ज्ञान के माध्यम से ही सुख चाहते हैं, तो हमें ये समझ में आए कि हमारा ज्ञान कितना छोटा है, कितना तुच्छ है, कितना पराधीन है, और कितना हमारा ज्ञान जो है कभी भी कमती बढ़ती हो जाता है। और कितना भी कमती बढ़ती हो जाए तब भी किसी भी स्थिति में हमारा ज्ञान मूर्तिक पदार्थों में भी जो अतीन्द्रिय मूर्तिक पदार्थ हैं उनको नहीं जान सकता। कितनी ही प्रकार की यहाँ पर किरणें फैली होती हैं, ऊर्जा होती है, हैं? आज की साइंस की भाषा में एनर्जी जिसको कह सकते हैं, मैग्नेटिक एनर्जी है, इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी, है ना, साउंड वेव्स, कितनी चीज़ें होती हैं जिन्हें आज का विज्ञान किन्हीं किन्हीं तरीकों से पकड़ रहा है, लेकिन वो हमारे ज्ञान में तो, हमारे द्वारा तो स्पष्ट नहीं पकड़ में आ रही हैं। हाँ? उनके अलावा भी बहुत सी चीज़ें होती हैं जिन्हें कोई तकनीकी भी नहीं पकड़ सकती और कोई इंस्ट्रूमेंट भी नहीं पकड़ सकता। परमाणु को कोई भी ग्रहण नहीं कर सकता। अनेक पुद्गल स्कंध जो वर्गणाओं के रूप में हैं हमें बताए गए हैं, उनको कोई भी ग्रहण नहीं कर सकता। कितने प्रकार के वर्गणाएं होती हैं, कितने प्रकार के पुद्गल होते हैं जो अलग-अलग तरीके के हमें बताए गए हैं, वो कोई भी विज्ञान नहीं देख सकता है। मन को बनाने वाली पुद्गल अलग होते हैं, कर्म के रूप में परिणत होने वाले पुद्गल अलग हैं, शरीर के रूप में परिणत होने वाले पुद्गल अलग हैं, शब्द के रूप में आने वाले पुद्गल अलग हैं, सब अलग-अलग तरीके के पुद्गल हैं। हमें कोई चीज़ें दिखाई देती हैं, कहाँ शब्द है, कहाँ मन है, कहाँ मन, मन कौन सी पुद्गल वर्गणाओं से बन रहा है, शब्द कौन सी पुद्गल वर्गणाओं से बन रहा है। तो ये सब क्या हो गया? ये मूर्तियों में भी, मूर्तिक पदार्थों में भी ये सब क्या होगा, ये सब अतीन्द्रिय चीजें हो गई, है ना। क्या समझ आया? हाँ, तो इनको कौन जानता? हम नहीं जानते तो क्या दुनिया में कोई नहीं जानता? और कोई ना कोई नहीं जानता तो फिर लिखेगा कौन है? तो कोई ना कोई जानने वाला होगा, बस। कौन होगा? तो अब आप समझ लो, अपने से विशिष्ट होगा, इंद्रिय ज्ञान वाला तो नहीं होगा, अतीन्द्रिय ज्ञान वाला होगा। तो वह अतीन्द्रिय ज्ञानी जब इंद्रिय ज्ञान से रहित होकर जानेगा तो फिर उसके पास में परोक्ष ज्ञान नहीं होगा। इसका मतलब क्या है? वो प्रत्यक्ष ज्ञानी ही होगा।
आ गया समझ में? ऐसी सिद्धि होती है ज्ञानी की, ज्ञान की और ज्ञेयों की। तो ज्ञेय के माध्यम से भी ज्ञान की सिद्धि होती है। ज्ञेय हैं तो किसी ना किसी के ज्ञान में जरूर आएंगे। परमाणु, इसके अलावा प्रच्छन्न चीजें होती हैं। प्रच्छन्न का मतलब कुछ क्षेत्र प्रच्छन्न होती हैं, कुछ द्रव्य प्रच्छन्न होते हैं, कुछ काल प्रच्छन्न होते हैं, कुछ भाव प्रच्छन्न होते हैं। मतलब ये कि जैसे मान लो काल प्रच्छन्न है, आपसे कहा आदिनाथ तीर्थंकर हुए, आ, राम भगवान हुए, हनुमान हुए, अब ये सब कुछ दिखाई तो नहीं दे रहे हैं, हुए, लेकिन कोई इनको जानने वाला है कि नहीं? आज भी कोई इनको देखने वाला है कि नहीं? कि जैसे हमको नहीं दिखाई दे रहे वैसे दुनिया में किसी को नहीं दिखाई दे रहे, बस हुए थे, अब कुछ भी नहीं है। हमको जैसे उनका कोई भी किसी भी तरीके का वास्तविक रूप आदि नहीं मालूम, वैसे किसी को भी नहीं मालूम। हा? काल से प्रच्छन्न ये चीजें हो गई, माने काल ने इनको ढक लिया। किनको ढक लिया? राम को, रावण को, तीर्थंकरों को जो हुए थे, अब हमारे सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन थे तो क्या इनको कोई भी आज भी देखने जानने वाला है कि नहीं? अगर नहीं होगा तो इनके नहीं होने, होने या नहीं होने का कोई मतलब ही नहीं होगा। सामान्य से तो व्यक्ति यही समझता है कि बस हुए थे, अभी कुछ नहीं है। लेकिन जब व्यक्ति प्रवचन सार पढ़ेगा तो उसकी क्या समझ में आएगा? अभी भी किसी ना किसी के ज्ञान में वह ज्यों के त्यों दिखाई देते हैं। अभी भी राम और रावण का युद्ध चल रहा है। क्या सुन रहे हो? अरे इतनी तो बुद्धि लगाओ, जब आज के इन वीडियो के माध्यम से और आज के जो है इन कैमरों के माध्यम से तुम चीज़ों को पकड़ के रख लेते हो, है? और फिर बरसों पुरानी चीज़ें जब कैसेट फिर से शुरू कर देते हो तो वो सब दिखने लग जाती हैं। तो जब इन पुद्गलों में इतनी शक्ति आ सकती है तो इससे कितनी बड़ी शक्ति आत्मा में होती है जो सब पुद्गलों को जानने वाली होती है। तो जितने भी पुद्गलों का परिणमन हो चुका है, राम रावण का युद्ध हो चुका है, हाँ, श्री कृष्ण की महाभारत भी हो चुकी है, आज भी किसी ना किसी की कैसेट में तो पूरी दिख रही होगी। कोई ऐसी कैसेट नहीं बनी तुम्हारे पास नहीं है, हमारे पास तो है। हाँ, बस यही है कि उसको हम दे नहीं सकते, बता सकते हैं, है ना। हाँ, उस कैसेट की कैसेट नहीं हो सकती है। हाँ, हमारे पास कैसेट तो है, हमारे ज्ञान में सब दिख रहा है। आज भी वो राम रावण का युद्ध, कृष्ण की महाभारत, तीर्थंकरों के समोसरण, तीर्थंकरों का सब कुछ, पंच कल्याणक, सब कुछ आज भी ज्यों का त्यों केवल ज्ञानी के प्रत्यक्ष ज्ञान में दिखाई देता है। वह कैसेट आज भी ज्यों की त्यों वैसी की वैसी रिवर्स में चलती है और रिवर्स भी उनके लिए बिल्कुल प्रेजेंट की तरह सामने सामने दिखाई देता है। उन्हें ये भी नहीं करना पड़ता है कि भाई थोड़ा रोको कि भाई प्रेजेंट देखना है तो फिर रिवर्स को रोको कि फॉरवर्ड करना है कि आगे को देखो, ये भी सब कुछ नहीं करना है। हमेशा दिखाई सब कालों की चीज़ें जिनके ज्ञान में रहती हैं, जिन्हें किसी ऑपरेटर की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी रिमोट की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसी ज्ञान की परिणति जिनके अंदर है, वह कैसेट जिनके अंदर चल रही है, ऐसी कैसेट को भी आप जान सकते हो, लेकिन वह कैसेट किसी को दी नहीं जा सकती है। समझ में आ रहा है ना? हाँ, आप भी अपने ज्ञान से उस कैसेट को पकड़ लो। हाँ, आपके ज्ञान में आ जाए तो दूसरे को भी बता देना कि ऐसी भी एक कैसेट है जो पिछले अनंत काल में जो हो चुका है, जितने भी महापुरुष हुए, जितने भी युद्ध हुए, उन सबको आज भी बराबर वो देख रहे हैं, बिल्कुल सामने स्क्रीन पर लगे हुए, बिल्कुल एलईडी में जैसे दिखाई देता है। हाँ, लेकिन वो कैसेट हम आपको दे नहीं सकते, वो आपको बस विश्वास में लानी पड़ेगी, आपके ज्ञान में लानी पड़ेगी, और आपको जो है दिखाई दे सकती है, जैसे हम बताएं वैसा करोगे तो। क्या समझ आ रहा है? हाँ, बस ऐसी ये अद्भुत कैसेट है। देखो क्या मूर्तकों में भी अतीन्द्रिय प्रच्छन्न, जो काल से प्रच्छन्न हो गए, भाव से प्रच्छन्न हो गए, माने जैसे आज तो हमारे भाव यहाँ हैं, आज से दस साल पहले हम क्या भाव कर रहे थे, दस जन्म पहले हम क्या भाव कर रहे थे, सारे के सारे भाव भी जिनकी पकड़ में आते हैं। कल क्या सोच रहे थे, कल तो बहुत छोटी बात हो गई, हजारों लाखों अरबों जन्मों पहले भी आप जो सोच रहे थे, जो भाव कर रहे थे, वो सब भाव आपकी आत्मा के आज भी एक कैसेट में लगातार दिखाई देते रहते हैं। और एक नहीं, अनंतों कैसेटें हैं ऐसी। <laughs> समझ आ रहा है? हाँ, तो कोई ना कोई तो होगा जो इन चीज़ों का लेखा जोखा रखता होगा। आपने तो सबका ठेका ब्रह्मा को दे दिया है सब, है?
हाँ, तो वो आपका लेखा जोखा क्या रखेगा? कितने हाथ पैर हैं उसके जो लेखा जोखा रखेगा? उसके लिए कोई हाथ पैर और दिमाग की जरूरत नहीं होती है, उसके लिए आत्मज्ञान की जरूरत होती है, है ना। और वह आत्मज्ञान जब होगा तो फिर लेखा जोखा तो रहेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि भाई हम आपके दरबार में खड़े हो गए, तुझे तेरे पाप कर्मों की सज़ा मिलेगी। आप कहोगे नहीं मैं तो पुण्य करके आया हूँ, मैं पूजा करके आया हूँ, प्रवचन सुन के आया हूँ। नहीं नहीं, तूने पाप बहुत किए, तुझे पाप की सज़ा मिलेगी। तुम कहोगे भगवान मुझे माफ़ कर दे, नहीं नहीं तुझे माफ़ नहीं किया जाएगा। <laughs> हैं? इन सब कहानियों में कितना अच्छा लगता है, भगवान से साक्षात्कार हो रहा है। क्या समझ में आ रहा है? कुछ सच्चाई समझ में आती है? जब तक ये ग्रंथ नहीं पढ़ोगे तब तक वही सब सच्चा लगेगा। है? कोई भगवान ऐसा होता है कि भगवान के सामने खड़े हो जाओ, भगवान कहेंगे नहीं तेरा सारा लेखा जोखा मेरे पास है, तूने कितने भावों से कितना पुण्य किया, कितना पाप किया, चल अब तुझे मैं नरक में पहुंचाता हूं। तुम हाथ जोड़ोगे, नहीं नहीं भगवान एक बार माफ कर दो, नहीं तुझे नरक में जाना है। भगवान ने नरक में भेज दिया। हम्म, बच्चों को तो अच्छी लगती कहानियां ऐसी है, लेकिन ऐसा लगता है जिंदगी भर आप लोग भी बच्चे ही बने रहते हो, हैं? पढ़ लिख तो लेते हो, जॉब वॉब करने लग जाते हो, बड़ी बड़ी डिग्रियां ले लेते हो, लेकिन एक भीतर जो लेवल होता है इंटेलिजेंसी का वो वहीं रहता है, वो कभी चेंज नहीं होता है। दिखाने के लिए ही होता है कि दूसरों के सामने ईगो आ जाता है कि बस हाँ हम इस कंपनी के मालिक हैं, हम इस कंपनी में जॉब करते हैं, बस यही होता है और कुछ नहीं होता। भीतर से जब तक ये इंटेलिजेंसी का लेवल चेंज नहीं होगा तब तक आपको कोई भी अच्छे ढंग से इंटेलिजेंट कह ही नहीं सकता है। बच्चों की तरह आज भी हमें वही भगवान की कहानियाँ अच्छी लगती हैं, लेकिन कभी हमारे अंदर ये भाव नहीं आता कि क्या भगवान ऐसा करने वाला होता है, क्या कोई ऐसा लेखा जोखा भगवान रख करके हमें भगवान दिखाएगा, हैं? और ऐसा दिखाने वाला क्या भगवान हो सकता है? और भगवान के दिखा देने के बाद में हम भगवान के सामने हों और भगवान कहेंगे नहीं तुझे यहीं पे जाना पड़ेगा, तो वहीं पे जाएंगे, है? ऐसा क्या आपकी परिणति हो सकती है? क्या भगवान आपके सामने इस रूप में आ सकता है? जब तक ये सब कल्पनाओं को आप अपने ज्ञान से मिटाओगे नहीं, तब तक सम्यक ज्ञान का प्रकाश आपकी आत्मा में प्रकट होने वाला नहीं।
ऐसा नहीं है कि भगवान केवल पर को ही देखने वाला होता है, दूसरों को ही जान रहा है, अपने को भी जान रहा है कि नहीं जान रहा है? हाँ? जिसके सामने कोई गिड़गिड़ा रहा हो और उसके लिए उस पर कोई दया नहीं आ रही हो तो उसके भाव कैसे होंगे? तो उसके भाव कैसे होंगे? क्या समझ में आ रहा है? या तो कठोर होगा, या उसकी प्रार्थना को भी देख करके जो है वह खुश हो रहा होगा या दुखी हो रहा होगा, कुछ तो हो रहा होगा। हा? और कुछ भी होने वाला भगवान कैसे हो सकता है? क्या समझ में आ रहा है? हाँ, जबकि सब कहते हैं एक ना एक दिन खुदा की अदालत में सबका न्याय होना है, हैं? भगवान की अदालत में सबको जाना है। क्या जाना है? सबकी अदालत सबके पास खुद की है। खुद अपने ज्ञान से देखो कि जो अपने को जानेगा वह पर को भी जानेगा, और जो केवल पर को जानने में लगा हुआ है वो अपने को कभी भी नहीं जान सकता है। जबकि होना क्या चाहिए? लेखा जोखा बनाया नहीं जाता है, वो जैसा भी होता है वो अपने आप ज्ञान में दिखने लग जाता है। ऐसे अतीन्द्रिय ज्ञानियों को जो सुख मिलता है उसका नाम अतीन्द्रिय सुख होता है, ये यहाँ कहा जा रहा है। ठीक है, क्या कहते हैं? धर्मादि द्रव्य चहु नित्य अमूर्त होते है, मूर्त में अड़ु अतीन्द्रिय जाने इन्हें निज समेत जिनेश होते प्रत्यक्ष ज्ञान। आगे की गाथा। जीवो स्वयं अमुत्तो मुत्तिगदो तेण मुत्तिणा मुत्तम ओगेण्हित्ता जोग्गं जाणदि वा तं न जाणादि। हम्म, पढ़ो, कितनी अच्छी गाथा है। हाँ? कैसे अनुप्रास बैठाते हैं। जीवो स्वयं अमुत्तो मुत्तिगदो तेण मुत्तिणा मुत्तम। है, कुछ समझ आता है? कुछ समझ नहीं आता।
हाँ हाँ, एक ज्ञानी तो बैठा है यहाँ पे। जीव स्वयं अमूर्तिक है, जीवो स्वयं अमूर्तो, माने जीव तो स्वयं कैसा है? अमूर्तिक है। मतलब जीव का स्वभाव कैसा हो गया? अमूर्तिक। अभी तक आपसे चर्चा कर रहे थे मूर्तिक की, है ना? तो मूर्तिक के अलावा उससे विपरीत स्वभाव वाला जो होगा वो क्या हुआ? अमूर्तिक। मतलब ये मूर्तिक में क्या स्पर्श रस गंध वर्ण पाए जाते हैं, तो जिसमें स्पर्श भी नहीं, रस भी नहीं, गंध भी नहीं, वर्ण भी नहीं, वो क्या कहलाया? अमूर्तिक। क्या हो गया? आत्मा वैसे तो अमूर्तिक था, लेकिन अब वर्तमान में कैसा हो गया? शरीर को प्राप्त है तो ना, मतलब जिसका आत्मा शरीर को प्राप्त हो गया वो मूर्तिक हो गया, और जिसका आत्मा शरीर को प्राप्त नहीं है वो हो गया अमूर्तिक। देख लो बाबा, सुन रहे हो? इन्हीं गाथाओं से सब नियम बन जाते हैं। हाँ, अमूर्तिक आत्मा कौन होगा? जिसका आत्मा शरीर के साथ नहीं है, शरीर को प्राप्त नहीं है। तो ऐसा कौन आत्माएं हैं? बस सिद्ध भगवान के अलावा कोई भी नहीं है। तो सिद्ध भगवान की आत्मा ही केवल अमूर्तिक है। क्या सुन रहे हो? यहां तक कि अरिहंत की आत्मा शरीर में है, शरीर को प्राप्त है, तो उनकी भी आत्मा अभी कैसी है? मूर्तिक ही है, है ना? जो शरीर को प्राप्त हो गया वो मूर्तिक हो गया, और जो शरीर से रहित हो गया वो अमूर्तिक हो गया। लेकिन जीव का स्वभाव कैसा है? अमूर्तिक है, लेकिन संसार दशा में कैसा है? मूर्तिक है। कुछ लोगों के गले में ये बात भी नहीं उतरती है, समझ आ रहा ना? जीव तो सदा अमूर्त छे, स्पर्श रस गंध वर्ण से रहित छे, है? जीव में तो कभी कोई भी पदार्थ छू ही नहीं सकता है। जीव को मूर्त भी नहीं मानते हैं। संसार में भी जीव आत्मा मूर्त है, इस बात की भी स्वीकारता अभी कई पढ़े लिखे लोगों को नहीं होती है। क्या सुन रहे हो? जबकि यहां स्वयं कुंद कुंद आचार्य देव कह रहे हैं जीव स्वयं अमूर्त है, मान रहा हूं, लेकिन मुत्तिगदो तेण मुत्तिणा मुत्तम, वह मूर्तिक को प्राप्त हो गया है, इसलिए वह मूर्तिक के द्वारा मूर्तिक को ही जानेगा। क्या समझ आया? चूंकि वह शरीर को प्राप्त हो गया इसलिए कैसा हो गया? मूर्तिक हो गया। मुत्तिगड़ो मुत्तो, बस। हाँ, इसलिए मूर्तिक के द्वारा माने शरीर के द्वारा मूर्त को ही जानेगा। कितनी बड़ी चीज हो गई। अमूर्त था लेकिन मूर्त होकर के मूर्त के द्वारा मूर्त को ही जान रहा है।
सुन रहे हो? जब आंख बंद करके बैठोगे और ये वाक्य याद आएंगे तब समझ में आएगा कि वास्तव में जीव का स्वभाव क्या था और क्या हो गया है। है? था से मतलब ऐसा नहीं कि अनादिकाल से अमूर्त था, क्या उसका स्वभाव है मतलब, और क्या हो गया है। है? था का मतलब ऐसा नहीं पहले ऐसा ही शुद्ध था कि अमूर्त था कि अब मूर्त हो गया, ऐसा नहीं है। है तो वो अमूर्त स्वभाव से, लेकिन हमेशा से कैसा संसार में मूर्त बना हुआ है। तो मूर्त होने के कारण से वह हमेशा मूर्तिक पदार्थों को ही जानता है, मूर्तिक को ही देखता है। इन चर्चाओं को बार बार पढ़ने सुनने से ही थोड़ा सा लगता है कि हमारा ज्ञान चारों तरफ से ढका हुआ है, नहीं तो आदमी ऐसा समझता है कि हमसे बढ़ कर के कोई ज्ञानी है ही नहीं है। है? मतलब हम अगर किसी भी पदार्थ को जान पाएंगे तो वह जरूर मूर्तिक ही होगा। सुनेंगे तो, देखेंगे तो, चखेंगे तो हर पदार्थ मूर्तिक होगा और मूर्त इंद्रियों के द्वारा ही जानने में आएगा, क्योंकि शरीर जो मूर्त है उसको वह आत्मा प्राप्त हो चुका है, इसलिए आत्मा का अमूर्त स्वभाव वर्तमान में मूर्त स्वभाव के रूप में बदल गया है। अरिहंत भगवान की आत्मा भी अमूर्त नहीं है, कैसी है? मूर्त ही है। हाँ, अमूर्त हो जाएगी तो कहाँ सिद्ध बन गई, वह आत्मा शरीर को प्राप्त नहीं रहेगी। और ऐसी जो आत्मा है वो जानती है, ओग्यनित्ता जोगम जाणदी वातम न जाना। ओग्यनित्ता का मतलब अवग्रह आदि ज्ञानों के द्वारा वह उसे जाणदी न जाणदी। कभी किसी चीज को जान लेता है, कभी किसी चीज को नहीं भी जान पाता है। ये ज्ञान का स्वभाव है। जो अपना इंद्रिय ज्ञान है, कभी किसी चीज को जान रहा होता है, कभी वही चीज उसके लिए अनजानी हो जाती है। आ? जैसे आपका ज्ञान काम करता है कि नहीं, कभी-कभी किसी चीज को आप कभी देख रहे होते हैं और कभी वही चीज सामने होती है, देखने में नहीं आती है, नहीं होता। किसी चीज को आप कभी तो बहुत अच्छी बखूबी जान रहे होते हैं और कभी आपके ज्ञान में वो सामने रहती है, आप कुछ भी जान नहीं पाते हैं। हम्म? नहीं होता? होता है ना। जैसा आपके लिए होता है वैसे ही आपके द्वारा भी जो बनाई हुई चीजें हैं उनमें भी होता है, क्योंकि बनाई वो चीजें किसने हैं? मूर्तिक आत्मा नहीं बनाई है, आदमी ने बनाई है, मूर्तिक नहीं बनाई है ना। क्या हो गया? आपका मोबाइल किसने बनाया? ब्रह्मा ने? किसने बनाया? भगवान ने? किसने बनाया?
हाँ, जिस मूर्तिक आत्मा ने बनाया वह आत्मा भी उसके अंदर उतना ही ज्ञान फीड कर सकता है जितना ज्ञान वह अपने अंदर रख सकता है। तो क्या होता है, जैसे आपका ज्ञान काम करता है वैसे ही वो मोबाइल काम करता है। कभी किसी चीज़ को जानता है, कभी उसी चीज़ को नहीं जानता है। कैसे नहीं जानता? कभी वो चीज़ उसमें फीड हुई आपकी पकड़ में आ जाती है, आप निकाल लेते हो, और कभी उसमें वह कहाँ चली जाती है, कभी उसी के द्वारा वह उसमें पड़ी भी रहती है तो आपको मिलती नहीं है, आपके लिए दिखती नहीं है। नहीं होता? दोनों तरीके की बातें होती कि नहीं? आपने उसमें कुछ फीड कर दिया, कुछ का कुछ स्विच दब गया, कुछ गड़बड़ हो गया, उसका सारा का सारा कहीं का कहीं चला गया। एक तो ये हो गया, जैसे आपके ज्ञान के साथ हो जाता है, पहले तो कुछ याद था, अब कुछ ध्यान नहीं है। ऐसे ही उस मोबाइल में, उस मोबाइल को भी पहले सब कुछ मालूम था, अब उसको कुछ भी मालूम नहीं है, उसका ज्ञान भी नष्ट हो गया, क्योंकि वो मूर्तिक के द्वारा मूर्तिक में दिया गया ज्ञान है, है ना। दूसरी चीज क्या, चीजें उसी में पड़ी हैं लेकिन आपको मिल नहीं रही हैं। आपने क्लिक किया, बहुत सारी फोटो गैलरी में फोटो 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 आ गई। अब कौन सी आपको ढूंढनी है, कौन सी आपको स्क्रीन पर लानी है, अब उसको देखो, नहीं समझ में आ रहा है, वो ही नहीं मिल रही है जिसको ढूंढना है। सब सब इकट्ठे कर लो, सब इकट्ठे कर लो, सब रख लो, पाँच हजार, दस हजार, कितनी आ जाती है, बीस हजार, एक लाख, बड़े बड़े मोबाइलों में बड़ी बड़ी आ जाती है, कितनी तक आ जाती है? हैं? अरे जीबी तो ठीक है, दो सौ छप्पन जीबी का मतलब क्या हो गया, कितने लाख फोटो आ सकते हैं उसमें, हैं? आ सकते दो चार लाख फोटो, हैं? फोन में नहीं, कोई भी मोबाइल में आ जाते हैं। तो फिर अब उसने दो चार लाख, मान लो एक लाख फोटो आपने उसमें रख लिए, अब, अब आपके पास इतना ज्ञान तो हो कि जो फोटो हमने अभी तक एक लाख इकट्ठे कर लिए हैं वो हमने कितने दिनों में इकट्ठे किए हैं, और अब जो है हम अगर उसमें से कोई फोटो ढूंढना चाहते हैं तो उसको ढूंढने के लिए कितनी देर लगेगी, वो कहाँ मिलेगा? है? बस है?
अरे फोल्डर नंबर तो डले रहते, एक एक फोल्डर में भी <laughs> इतने इतने फोटो पड़े रहते उसकी, कह रहा हूं है। तो आपके पास में ज्ञान आपने जैसे अपने अंदर रख लिया वो काम में नहीं आता, वैसे ही मोबाइल के अंदर पड़ा हुआ भी बहुत सारी चीज़ें आपके काम में नहीं आती, क्योंकि उनको भी बाहर निकालने के लिए ज्ञान तो आपका ही काम करेगा, मोबाइल का अपने आप काम। समझ में आ रहा है? हाँ। तो ज्ञान जो भी होता है वह हमेशा उसी स्वभाव के साथ चलता है और वैसा ही जो है वो सामने उस अपने स्वभाव के अनुरूप चीजें बना लेता है। कोई भी ऐसा ज्ञान नहीं हो सकता जो हर चीज आपको बिल्कुल सामने प्रत्यक्ष के समान बिल्कुल दिखाई दे दे, ऐसा नहीं हो सकता। रखी हैं चीजें, पड़ी हैं, इसमें सब पड़ा है मेमोरी में, लेकिन आपको निकालना है तो निकालने के लिए आप सोचो क्या निकालना है आपको, और उसको अगर आप नहीं निकाल पाते हो तो फिर आप परेशान होते हो, फिर इधर से उधर, उधर से इधर, फिर नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे करते रहो उसको। हम्म? जो पकड़ में आना चाहिए वो तो दिखाई नहीं दे रहा है। फिर क्या होगा? फिर वो आपका ज्ञान थक जाएगा, परेशान हो जाएगा, है ना। फिर दूसरे से कहेगा भैया मुझे तो वो वाली फ़ोटो चाहिए थी, वो ही सेंड कर दे यार, कहाँ ढूंढूं मैं, कहाँ रखी थी, मेरे पास तो पड़ी तो थी लेकिन अब मिल नहीं रही है, तो वही सेंड कर दे। फिर एक और उसमें बढ़ा ली उसने, <laughs> नहीं समझ आ रहा। तो अपना ज्ञान भी इसी मोबाइल की तरह है, आ रहा है समझ में? क्योंकि ये मूर्तिक पदार्थों को ही जानने वाला है और मूर्तिक को ही जनाने वाला है ना। अब आप अपने दिमाग में कुछ अलग श्रद्धान कर सको, विश्वास कर सको, तो ये हो सकता है कि अवग्रह आदि के बिना, अवग्रह का मतलब ज्ञान की शुरुआत अवग्रह से होती है। किसी भी पदार्थ को जब हम जानते हैं तो हाँ यह कुछ है ऐसा जानने में आता है, फिर उसके विषय में हम ईहा करते हैं, फिर कुछ और उसका निर्णय लेते हैं, फिर हम उसकी धारणा बना लेते हैं। तो ये अवग्रह, ईहा, अवाय, धारणा ऐसे ज्ञान कहलाते हैं, जो इंद्रियों के साथ मिलकर के मतिक ज्ञान के 336 वेद हो जाते हैं। कितने? हाँ, तो ऐसे ये सब मतिक ज्ञान 336 प्रकार के हैं। ये सब अपना काम तो करते हैं, लेकिन सब क्रम क्रम से ही काम करते हैं। जब जो खोलोगे तो बस वही दिखेगा, एक साथ सब कुछ नहीं दिख जाएगा, है ना। एक साथ मोबाइल में फोल्डर तो आ जाएंगे 10, लेकिन खोलोगे तो एक बार में एक ही। तो एक ज्ञान में एक ही चीज आती है, सब एक साथ नहीं आ सकता है। ये जो ज्ञान की क्रमिकता है, इस क्रमिकता के कारण से ज्ञान कभी किसी चीज को जान पाता है और कभी उसको भी नहीं जान पाता। लेकिन केवली भगवान के साथ कभी ऐसा नहीं होता कि वह कभी किसी चीज़ को जान रहे हों और कभी नहीं जान रहे हों। वो तो हमेशा ही हर पद के पदार्थ को जानते रहते हैं। समझ में आ रहा है? आनंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे अभी तक सुनते थे ज्ञानानंद स्वभावी हूँ, ज्ञानानंद स्वभावी, देखो तो ज्ञान में क्या आनंद है कि नहीं है? ज्ञान में ही तो आनंद है, तभी तो ज्ञान और आनंद दोनों चीजें मिलकर के बोली जाती। मैं कैसा हूँ? ज्ञान आनंद स्वभावी हूँ। तो यही तो ज्ञान का आनंद है। ऐसे ज्ञान का आनंद हमने लिया कहाँ? हा? हम तो सिर्फ मोबाइल के ज्ञान के अलावा और कुछ ज्ञान रखते ही नहीं है। हा? गूगल और इंटरनेट के अलावा अपन को कुछ आता ही नहीं। तो जब ऐसे ज्ञान में आनंद लोगे तभी तो लगेगा कि हाँ, ज्ञान कोई ऐसी अद्भुत, कोई बहुत वैभव संपन्न, कोई बहुत विराट चीज है जिसका आनंद अपने आप में सबसे अनोखा है, जिसकी चर्या चर्चा में भी इतना आनंद आता है तो उसके प्राप्त होने पर कितना आनंद आता है, है ना। ये इस ज्ञान के माध्यम से समझ में आता है। आत्मा विभाव वश मूर्त आहा, वस्तुतः वह अमूर्त। मूर्तिक ज्ञान द्वारा अत्यल्प जान। हम्म, चलो आंखें बंद करो दो मिनट के लिए। सीधे बैठो, कमर सीधी, आंखें बंद। ओम अरहम नमः। ओम अरहम नमः। पूरे शरीर में फैली हुई अपनी चेतना को, अपनी आत्मा को अनुभूत करने की कोशिश करें।
जो भी हमें अनुभव में आ रहा है वह मूर्त पदार्थों से जुड़ा हुआ है। उस सबको हटाते हुए, मूर्त स्वभाव को हटाते हुए आत्मा के अमूर्त स्वभाव को देखने की कोशिश करें, पकड़ने की कोशिश करें। जो भी हमें अनुभव हो रहा है वह मूर्त स्वभाव से हो रहा है। आत्मा का अमूर्त स्वभाव उसी के अंदर छिपा हुआ है। अमूर्त स्वभावोऽहम्, अमूर्त स्वभावोऽहम्, अमूर्त स्वभावोऽहम्, मूर्त ज्ञान रहितोऽहम्, मूर्त ज्ञान रहितोऽहम्, मूर्त ज्ञान रहितोऽहम्, अतीन्द्रिय ज्ञान सहितोऽहम्, सिद्ध स्वरूपोऽहम्, अमूर्त स्वभावोऽहम्, सोऽहम् सोऽहम् अरहम्। शांति के साथ अपने अमूर्त स्वभाव को अनुभूत करने की कोशिश करें।
अपनी हथेलियां घिसकर आंखों पर रखें। ओम अरहम परम शांति परम शांति परम शांति।